अस्सलामु अलेकुम वेलकम तु स्टूडेंट यूग नाइन ख्लास की बायॉलोजी है चैप्टर थी है स्ट्रक्चर ओफ वाइरस आज का टॉपिक है वाइरस इस नॉन सलूलर ऑब्लिगेट एंडो पैरसाइट लिव इंसाइड होस्ट सेल तो यहां पर वाइरस का स्ट्र की जरुवत पढ़ती है यह खुद किसी सेल का नहीं बना हुआ था बट इसे किसी होस्ट सेल की जरुवत पढ़ती है रहने के लिए इसके अंदर नुकलियर माटेरियल होता है या तो आरेने बेस होता है ठीक है इट है इस प्रोटीन कोट कॉल्ड कैपसिट डैट अब वाइरस जो है प्रोटीन के बना हुआ होल जैसे कैपसिट कहते हैं उसमें होता है इट रिप्रोड्यूसेज ओनली इंसाइड दा होस्ट सेल अब वाइरस जो है किसी भी जानदार सेल के अंदर रिप्रोड़क्शन के जरिया अपनी तादाद जो है वह बढ़ा सकता है अब इसका जो यह नॉन सेलुलर नेचर है यानि कि यह सेल पे बेस नहीं करता है तो इस वज़ा से इसे किसी फाइफ किंग्डम में से किसी में भी प्लेस नहीं किया गया ठीक है यह तमाम जो है वाइरस की एक्जामपल थी कि वाइरस जो है डिजीज का बाइस बनता है प्लांट्स में भी और एनिमल्स में भी हुमन्स में भी ठीक है प्राइन एंड वाइरोड्स आर ओल्सो नॉन सेलुलर पार्टिकल्स तो यह था वाइरस का स्ट्रक्चर उमीद करती हूं कि आपको समझ आ गया होगा कि वाइरस क्या होता है इसका स्ट्रक्चर क्या होता है यह खुद सेलुलर बेस नहीं होता बट किसी भी जानदार के अंदर सेल में रहकर अपनी तादाद बढ़ाता है ठीक है वीडियो हल्फुल आओ तो आपने से लाइक करना है शेयर करना है और चैनल सब्सक्राइब के बगर मत चाहिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आला हाफिज